उत्तर प्रदेश के BASTI में एक अजब गजब इंजीनियरिंग देखने को मिली है, जहां एक ही शौचालय में दो सीट बैठा दिए गए। उसका कारण क्या था ये अधिकारियों को भी नहीं पता। इस शौचालय में लगभग 10 लाख रुपया सरकारी खर्चा हुआ है और शौचालय के अंदर एक ही बाथरूम में दो सीट बैठा दिया गया है। कॉन्सेप्ट किसी को पता नहीं है कि ये क्यों बैठाया गया, लेकिन हम इस समय मौजूद हैं BASTI के गौरा धुंधा गांव में, जहां पर आपको मैं दिखाना चाहूंगा कि एक ही शौचालय में आप देख सकते हैं कि दो सीटें बैठाई गई हैं। उसके दरवाजे भी टूटे हुए हैं, सीट अंदर बैठ गया है। इसकी गुणवत्ता की बात तो हम बाद में करेंगे, लेकिन इसका अभी तक ये पता नहीं चल पाया कि ये दो सीटें क्यों बैठाई गई हैं। साथ ही साथ इस शौचालय को लोग इस्तेमाल भी कर रहे हैं। यहां मौजूद लोगों से बातचीत किया तो ये पता चला कि इसका कॉन्सेप्ट ये था कि अगर कोई महिला अपने बच्चे के साथ आती है तो वो अपने बच्चे को भी उसी शौचालय में अपने साथ बैठा सकती है। हमारे साथ यहाँ केयर टेकर हैं मौजूद, जो इस शौचालय की रखरखाव देखरेख करती हैं। हम उनसे बात करेंगे। ये जो एक ही बाथरूम में दो सीट बैठे हैं, इसका क्या मतलब है, कौन इस्तेमाल करता है इसको?
अब साहब मेहरारू ओमा बैठत नहीं हम कहियो बच्चन लइके नाहीं देखन है। तो यक्का मेहरारू दुई सीट मने यक्खे में बैठल नहीं यक्खे खाली रहा।
कुछ बताया गया आपको कि ये क्यों बनाया गया है?
नहीं हमसे कुछ नहीं।
कभी इसको इस्तेमाल बच्चों के साथ आपने करते देखा है?
नहीं बच्चे के साथ नहीं देख।
लेकिन आपने, आप अभी बता रहे थे कि कहीं से सुना है हमने।
नहीं मने आई दीदी कही है कि बच्चे के लइके केहू बैठ सकाला तू हम सुने न तू ही हम कह दी।
मतलब कभी कभी बड़े
हाँ हम
और
बड़े लड़, बड़की लड़की जो आते हैं जब नहीं खाली रहता है तो उसमें
देखा नहीं।
हम्म
दोनों लड़की बैठ जाती
तू ही बात अभी हम सुने न।
एक साथ दो दो लड़कियां बैठ जाती हैं उसमें।
हम्म, बैठ जाती
अच्छा, ये और क्या बच्चों के साथ ऐसा बताया गया कि बच्चों को वहां अंदर बैठाने के लिए बनाया गया?
अरे बच्चों के लिए बैठाने के लिए बना बच्चे लोग बाद में आते हैं सर।
ये माँ बैठी है तो उसके साथ बच्चे भी बैठ सकते हैं छोटे
आ जाइए, आ जाइए, आ जाइए, आप भी आ जाइए, आ जाइए। कुछ हमारे साथ यहाँ गांव के पुरुष भी मौजूद हैं।
जैसे वो उसमें बना जिस समय तो उसमें जैसे माँ बैठी है छोटा बच्चा साथ में है तो वो भी बैठ सकता है इसके लिए वो बनाया।
ये जी अच्छा, ये एक साथ में माँ के साथ कोई और,
नहीं मिस्त्री लोग लंठाई कर देते बैठा दिए।
छोटा बच्चा हो वो बैठ सकता है।
हम्म, ऐसा इस्तेमाल अभी ऐसे इस तरीके से किया जाता है यहाँ?
हाँ इसे इस तरीके से होता है।
अच्छा, तो ये इस तरीके के यहाँ के लोगों का भी ये कहना है कि एक माँ के साथ अगर कोई बच्चा है तो वो बाहर ना रहे, वो भी उस बाथरूम में माँ के साथ उस बाथरूम का इस्तेमाल कर ले। इस कॉन्सेप्ट के साथ ये बाथरूम बनाया गया है। लेकिन इस इंजीनियरिंग की चर्चा पूरे देश में हो रही है, पूरे प्रदेश में हो रही है और अधिकारियों को इसका कॉन्सेप्ट अभी भी नहीं पता है कि इतना पैसा खर्च करके इस तरीके का नायाब शौचालय क्यों बनाया गया। अब देखना यह होगा कि इस तरीके के शौचालय को सरकार अपने कार्य योजना में शामिल करती है कि इस तरीके के काम करने वाले लोगों पे कार्रवाई करती है। BASTI से India News के लिए इमरान अली।